Hello everyone, welcome and welcome back to my YouTube channel. और मैं उपस्थित हूँ छः आठ दो हज़ार तेईस की महत्वपूर्ण एजुकेशनल अपडेट को लेकर। वीडियो में बात करेंगे हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी में M A M S C M com जो रेगुलर क्लासेस है वो कब से होने वाली है, और साथ में बात की जाएगी एक और अपडेट पर H P U M A M S C M com जो vacnt seats है एच पी यू में उनकी एडमिशन्स कब तक होगी। इसके अलावा एच पी यू में जो पी जी कॉलेजेस है वहाँ पर एडमिशन मेरिट लिस्ट कब तक है या डेट एक्सटेंड कहाँ कहाँ की गई है, कहाँ कहाँ कब कब पहली मेरिट लिस्ट जो है जारी की जाएगी। इसके अलावा बात करेंगे हिमाचल प्रदेश टेक्निकल यूनिवर्सिटी में जॉब से रिलेटेड और काउंसलिंग से रिलेटेड। इसके अलावा H P U regional centre की काउंसलिंग और मेरिट लिस्ट। बात करेंगे हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी ने ये रिजल्ट जारी किया गया है, इसके द्वारा हिमाचल पब्लिक सर्विस कमीशन द्वारा भी कुछ रिजल्ट्स जारी किए गए हैं। साथ में बात की जाएगी सरदार पटेल यूनिवर्सिटी में M A M S C M com का, सॉरी एम ए एम एस सी की जो क्लासेस है और जो एडमिशन्स लिंक है वो जारी कर दिया गया है सरदार पटेल यूनिवर्सिटी के द्वारा, उस पर भी बात की जाएगी। इसके अलावा बीएससी नर्सिंग और एमएस जो है A M O assistant professor botany का रिजल्ट जारी। इन सभी अपडेट पर बात की जाएगी, तो आप वीडियो में अंत तक बने रहें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं H P U M A M A जो है एम ए एम एस सी की जो डिपार्टमेंट की क्लासेस है वो कब से शुरू होगी। तो 10 अगस्त के बाद विश्वविद्यालय में पीजी कक्षाएं होने वाली है, चाहे आप एमए में हैं, चाहे आप एमएससी में हैं, चाहे आपने एमकॉम में है, इसके अलावा डिप्लोमा और अगर आपने पीजी कोर्सेज में अगर आपने एडमिशन लिए है तो आपकी क्लासेस 10 अगस्त के बाद होने वाली है। इसके लिए एक शेड्यूल जारी किया जाएगा, नोटिफिकेशन आएगा हिमाचल प्रदेश की यूनिवर्सिटी से, तो वो आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगा। जैसे ही आएगा तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। तो ये आप ध्यान रखें, 10 अगस्त से एच पी यू में M A M S C M com की क्लासेस होने वाली है। M B A M C A और कुछ जो डिपार्टमेंट है जैसे U L U I L S है उसका जो शेड्यूल जो है वो टीचिंग का आ गया है। इसके अलावा बात करेंगे हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी ने जो बची हुई सीटें हैं पीजी कोर्स के लिए, अगर किसी डिपार्टमेंट में सब्सिडाइज्ड नॉन सब्सिडाइज्ड अगर सीट बच गई है, चाहे वो कल्चरल कोटे की हो, स्पोर्ट्स कोटे की हो, तो वहाँ पर पीजी में कोर्स प्रवेश के लिए जो 10 अगस्त की तिथि बढ़ा दी गई है। तो यदि किसी डिपार्टमेंट में सीटें बचती है, क्योंकि ये डिसीजन लिया गया है भारी बारिश के चलते, जिसमें ये अधिसूचना जारी कर दी गई है कि पीजी कोर्सेज में जो सब्सिडाइज सीट्स है, नॉन सब्सिडाइज सीट्स है, इसके अलावा आरक्षित श्रेणी की जो खाली सीटें अगर बची हुई है किसी भी डिपार्टमेंट में, तो उन्हें जो है विभाग प्रवेश परीक्षा आधारित जो मेरिट है या डिग्री डिप्लोमा कोर्सेज है, यहाँ पर बची हुई सीटों की जो वेटिंग लिस्ट है, वेटिंग लिस्ट में से विद्यार्थियों को मौका दिया जाएगा। तो यहाँ पर इन सीटों को 10 तारीख तक भरने का पूरा का पूरा प्रावधान किया गया है। तो यदि आपका अगर नंबर वेटिंग लिस्ट में है हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी में, तो आपके चांसेस है कि आपका सिलेक्शन होने वाला है अगर वहाँ पर सीटें बची है। तो 10 अगस्त तक इसे पूरा करने के निर्देश दिए गए हैं। इसके साथ ही हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी में पीजी कोर्स के लिए जो कल्चरल कोटे की काउंसलिंग हुई थी, तो उसमें आठ छात्रों का ही चयन हुआ है डिफरेंट सब्जेक्ट्स में। तो ये जो कल्चरल कोटे के जो ट्रायल हुए थे सांस्कृतिक कोटे के लिए, ट्रायल में इकतालीस में से 25 विद्यार्थी शामिल हुए थे, जिसमें से केवल आठ विद्यार्थी पात्र पाए गए। तो जो आठ विद्यार्थी है उन्होंने तीन साल में जो कॉलेज स्तर पर आयोजित युवा महोत्सव में हिस्सा जो लेते हैं, पहले तीन स्थान पाने वाले विद्यार्थियों को ही कमेटी ने पात्र करार दिया है कल्चरल कोटे में। तो इसमें जो है बिजनेस स्कूल में रिजत शर्मा है, हिंदी विभाग से सचिन है, वाणिज्य से एम कॉम, इसके अलावा राजनीति विज्ञान में पल्लवी ध्राजटा और पॉपुलेशन स्टडी में हितेश कुमार, बायोसाइंस में गीतांजलि और परफॉर्मिंग आर्ट्स में अंजलि जो है नानक, एमबीए में विकास कोर्स को और प्रीति का चयन हुआ है। और इन विद्यार्थियों को कल्चरल कोटे के बेस पर एडमिशन दिया गया है एचपीयू में। बात करते हैं सरदार पटेल यूनिवर्सिटी की एडमिशन की। तो सरदार पटेल यूनिवर्सिटी ने पिछले कल चार तारीख को जो है चार आठ दो हज़ार तेईस को ये सर्कुलर जारी कर दिया है एंट्रेंस बेस्ड कोर्स के लिए MA, MSc, MCom, zoology जो है आपके पास, MSc physics, sorry MCom यहाँ नहीं है, बॉटनी, जूलॉजी, एनवायरमेंटल साइंस, इसके अलावा मेरिट बेस्ड कोर्स के लिए MSc industrial chemistry, MSc geo informatics. तो लास्ट डेट जो है अप्लाई करने की आपके पास सोलह अगस्त है, तो सोलह अगस्त तक आप भरें। और डिस्प्ले ऑफ जो मेरिट लिस्ट या जो काउंसलिंग शेड्यूल है वो आपको एचपीयू की वेबसाइट पर, SpU की वेबसाइट पर आपको समय के साथ मिल जाएगा। तो बात करते हैं विभिन्न कॉलेजेस में कब जो है merit list लगने वाली है। कुछ कॉलेजेस में प्रवेश प्रक्रिया पूर्ण हो गई है पीजी की, लेकिन कुल कुछ कॉलेजेस में अभी होनी है। तो एचपीयू रीजनल सेंटर में जो काउंसलिंग की डेट्स है सात, आठ, नौ, दस और ग्यारह तारीख को है। यदि आप रीजनल सेंटर धर्मशाला जा रहे हैं तो इन डेट्स को आप ज़रूर ध्यान में रखें। इन डेट्स को आप ज़रूर ध्यान में रखें कि आपने सात तारीख को जाना है, आठ तारीख को, और निश्चित डॉक्यूमेंट को लेकर आप रीजनल सेंटर धर्मशाला चले जाएं। अब बात करते हैं कुछ कॉलेजेस में जो डेट शीट डेट्स है वो एक्सटेंड की गई है। तो गवर्नमेंट कॉलेज अगर आप बिलासपुर की बात करें तो पहले गवर्नमेंट कॉलेज बिलासपुर में जो डेट्स थी ये थी, लेकिन अब इनको एक्सटेंड कर दिया गया है। तो अब गवर्नमेंट कॉलेज बिलासपुर में आप जो सबमिशन ऑफ ऑनलाइन एडमिशन्स है आप 8 अगस्त तक कर सकते हैं। यहाँ पर जो पहली मेरिट लिस्ट लगेगी 10 अगस्त को लगेगी। तो M A M S C M com के लिए अगर M S C chemistry math के लिए अगर आपने अप्लाई किया है, एम ए इकोनॉमिक्स के लिए, तो याद रखें 10 अगस्त को गवर्नमेंट कॉलेज बिलासपुर की पहली मेरिट लिस्ट लगने वाली है। बात करते हैं हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी ने रिजल्ट आउट किया है। तो हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी ने जो बी एफ ए एट सेमेस्टर 2019-20 का जो बैच है उसका रिजल्ट आउट कर दिया गया है। ये पेपर जो हुए थे ये हुए थे अप्रैल मई 2022 में और रिजल्ट डिक्लेयर्ड जो किया गया था सीबीएस में 21/7/2023 को ये रिजल्ट घोषित किया गया है। तो एट्थ सेमेस्टर का रिजल्ट 2019-20 बैच, बैच का जो रिजल्ट है मंथ ऑफ अप्रैल 2023 ये डिक्लेयर किया गया है, अवार्ड जो एंटर किए गए हैं कॉलेज के द्वारा। तो इसको आप देख सकते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर अपनी आईडी को एंटर करके। इसके अलावा बात करते हैं हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी में एडमिशन्स और एमए इकोनॉमिक्स का शेड्यूल आउट हुआ है। यहाँ पर जो नॉन सब्सिडाइज seats है उनकी एडमिशन लिस्ट आ गई है। इसके अलावा एडमिशन लिस्ट आई है एमए संस्कृत में, पॉपुलेशन स्टडी में मैंने आपको बता दिया कल्चरल कोटा। इसके अलावा बहुत सारे डिपार्टमेंट में ये शेड्यूल्स आउट हो गए हैं। अब बात करते हैं गवर्नमेंट कॉलेज मंडी में। तो गवर्नमेंट कॉलेज मंडी में पहले जो लास्ट डेट थी अप्लाई करने की वो 21 से 31 जुलाई थी और मेरिट लिस्ट 3 अगस्त को लगने वाली थी, लेकिन अब इसमें एक्सटेंशन दी गई है। तो 3 अगस्त को ये नोटिफिकेशन आया है गवर्नमेंट कॉलेज मंडी से। तो यदि आप गवर्नमेंट कॉलेज मंडी में M A, M S C mathematics और एम कॉम, एम ए के यहाँ पर एम ए इंग्लिश है, एम ए पॉलिटिकल साइंस है, हिंदी है, इकोनॉमिक्स है, एम एस सी मैथमेटिक्स है, इनके लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो लास्ट डेट 5 अगस्त है, अर्थात आप आज तक अप्लाई कर सकते हैं। और पहली जो मेरिट लिस्ट यहाँ पर डिस्प्ले हो जाए होगी वो 8 अगस्त को होगी, ठीक है। और इसके बाद बात करते हैं जीबी पंत मेमोरियल कॉलेज रामपुर की। तो रामपुर में लास्ट डेट जो अप्लाई करने की है आपके पास वो है 1 से 6 अगस्त और लास्ट डेट जो है आपके पास 6 अगस्त है और जो आपकी फर्स्ट मेरिट लिस्ट लगेगी वो आपकी 9 अगस्त को लगने वाली है गवर्नमेंट कॉलेज रामपुर में M A, M S C, M com के लिए। बात करते हैं government degree college Dehri district Kangra में। इन्होंने पहले जो है 31/7 तक ऑनलाइन एडमिशन मांगी थी, लेकिन अब इन्होंने एक्सटेंड कर दिया गया है अपनी एडमिशन्स को कि आप जो है 5 तारीख तक यहाँ पर जो कोर्सेज है MSc physics, MSc mathematics, MA economics, तो अगर आप यहाँ पर गवर्नमेंट कॉलेज देहरी में प्रवेश पाना चाहते हैं तो 5/8 को यहाँ पर आज आप अप्लाई कर सकते हैं। लास्ट डेट आज है और इसकी मेरिट जल्द ही जारी की जाएगी, जो आपको मेरे चैनल पर या मेरे वीडियो के माध्यम से आपको मिल जाएगी। इसके अलावा बात करते हैं सीयू में जो है, सीयू में फर्स्ट मेरिट लिस्ट जो है ये जल्द ही आपके बीच जारी की जाएगी। आजकल ऑनलाइन फॉर्म भरे जा रहे हैं। इसके अलावा बात करते हैं गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज धर्मशाला। तो गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज धर्मशाला में लास्ट डेट जो फॉर्म को अप्लाई करने की है वो सात अगस्त है और नौ अगस्त को आपके सामने शेड्यूल रखा जाएगा कि मेरिट लिस्ट जो है और काउंसलिंग कब कब बुलाई जाएगी। तो नौ तारीख को गवर्नमेंट कॉलेज धर्मशाला का शेड्यूल आपके बीच आ जाएगा। इसके बाद बात करते हैं government college Ghumarwin. Government college Ghumarwin में पंद्रह आठ दो हज़ार तेईस तक आप लास्ट डेट के लिए अप्लाई कर सकते हैं और टेंटेटिव जो फर्स्ट आपके पास मेरिट लिस्ट लगेगी यहाँ पर यहाँ पर MSc mathematics, chemistry, botany, zoology और एमकॉम है। तो इसके लिए जो फर्स्ट मेरिट लिस्ट लगेगी वो सत्रह तारीख को लगने वाली है। अब बात करते हैं वॉक इन इंटरव्यू। यदि आप हिमाचल प्रदेश टेक्निकल यूनिवर्सिटी में कॉन्ट्रैक्ट बेस अगर आप जॉब चाहते हैं तो आप वॉक इन इंटरव्यू में जा सकते हैं। आइए यहाँ पर अगर आप एमबीए के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, एमबीए मीन्स अगर आप पढ़ाने के लिए अप्लाई करना चाहते हैं टीचिंग फैकल्टी के लिए, या एमए योगा में अगर आप एज ए इंस्ट्रक्टर पढ़ाना चाहते हैं, एमए इंग्लिश के टीचर यहाँ पर जाना चाहते हैं, इसके अलावा computer science and engineering assistant professor जाना चाहते हैं या असिस्टेंट प्रोफेसर एनवायरमेंटल साइंस जाना चाहते हैं, तो आप सत्रह आठ दो हज़ार बाईस को आप इंटरव्यू में अपीयर हो। लेकिन आपके पास एलिजिबिलिटी होनी चाहिए as per UGC norms. As per UGC norms जो है आपके पास जो क्वालिफिकेशन है वो होनी चाहिए, नेट सेट आपके पास हो और उसके अलावा आपके पास वैलिडेट डिग्री हो। तो ये इंटरव्यू जो है ये किए जाएंगे। ओरिजिनल डॉक्यूमेंट ले जाना है आपने, रिज्यूमे ले जाना है, फ़ोटोकॉपीज़ ले जानी है सबकी। तो ये रिज्यूमे जो है ये जो कैंपस में होंगे हिमाचल प्रदेश टेक्निकल यूनिवर्सिटी के हमीरपुर में। तो ये आपके लिए नोटिफिकेशन है। और जो आपको सैलरी यहाँ पर मिलेगी एक हज़ार पर लेक्चर और मैक्सिमम आपको पैंतीस हज़ार पर महीना जो है यहाँ पर मिलने वाला है। चलिए और चीज़ों की बात करते हैं। अब दूसरे रिजल्ट की बात करते हैं। हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी में तो रिजल्ट थे वो तो बता दिए थे। Himachal Pradesh public service commission ने पिछले कल जो एएमओ है असिस्टेंट प्रोफेसर और बॉटनी का रिजल्ट आउट कर दिया है। तो आयुर्वेदिक मेडिकल ऑफिसर जो है एएमओ इनका और असिस्टेंट प्रोफेसर कॉलेज कैडर की जो स्क्रीनिंग का टेस्ट रिजल्ट है वो पिछले कल एचपीपीएससी ने आउट कर दिया है, जिसमें बहुत सारे उम्मीदवार पास घोषित किए गए हैं। इसके अलावा एमबीबीएस और बीडीएस की 909 सीटों का आवंटन जो है अटल विश्वविद्यालय के द्वारा किया गया है। एमबीबीएस और बीडीएस के पहले राउंड की फाइनल सीटों का आवंटन पिछले कल शनिवार को हो गया है। तो कुल 909 सीटें आवंटित की गई। अटल मेडिकल और जो रिसर्च विश्वविद्यालय है इसकी सूची आपको आपकी जो वेबसाइट है अटल विश्वविद्यालय की वहां पर मिल जाएगी। प्रबंधन कोटे से 150 और एनआरआई कोटे से 25 विद्यार्थियों को सिलेक्शन यहाँ पर दिया गया है। पहले राउंड की सीटें भर गई है और अब जो है काउंसलिंग के बाद जो परीक्षाएं हैं, जो कक्षाएं हैं, सॉरी कक्षाएं जल्द ही जो है शुरू होने की उम्मीद है। अगर खाली सीटें रह जाती है तो उनको दूसरे राउंड के द्वारा भरा जाएगा और एमबीबीएस और बीडीएस की सीटों को जो फाइनल आवंटन है उसको कर दिया जाएगा। इसके अलावा बीएससी नर्सिंग के दूसरे राउंड में सात सौ उनहत्तर प्रोविजनल सीटों का आवंटन हुआ है। तो बीएससी नर्सिंग का दूसरा राउंड जो हुआ है उसमें सात सौ उनहत्तर सीटों का प्रोविजनल आवंटन हुआ है। तो अटल मेडिकल एवं रिसर्च विश्वविद्यालय ने तैंतालीस नर्सिंग कॉलेजों के लिए पहले राउंड में जो शेष बाकी सीटों को भरने के लिए दूसरे राउंड की जो काउंसलिंग की थी तो उसमें जो है सात सौ उनहत्तर सीटों को फिल कर दिया गया है। इसके अलावा दूसरे राउंड में ये सात सौ उनहत्तर प्रोविजनल सीटों का आवंटन किया गया और इसमें पचानवे सीटें प्रबंधन कोटे से हैं, जबकि एएमसी जो है एमएएससी जो है उसके लिए तेईस और पोस्ट बेसिक नर्सिंग जो बीएससी है उसके लिए अठहत्तर सीटें अलॉट की गई है। इसके अलावा अगर आप देखें तो पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग में उन्नीस सीटें इन सर्विस कोटा है, एक सीट प्रबंधन के कोटे से आवंटित की गई है, बाकी सभी एचपी कोटे से दी गई है। ठीक है, तो ये सारी की सारी इन्फॉर्मेशन है बीएससी काउंसलिंग के रिगार्डिंग। इसके अलावा पहले राउंड में जो एमबीबीएस है तो हमीरपुर के इस मेडिकल कॉलेज में एक ही छात्र का जो एडमिशन हुआ है। दूसरे राउंड में बची हुई सत्रह सीटें भरने की उम्मीद है। सितंबर से बैठेगा एमबीबीएस प्रशिक्षुओं का नया बैच मेडिकल राधाकृष्णन जो कॉलेज है हमीरपुर में। बात करते हैं डी फार्मेसी की, तो निजी संस्थानों को डी फार्मेसी के लिए अभ्यर्थी नहीं मिल रहे हैं। एक हज़ार बत्तीस सीटें जो है खाली पड़ी है सरकारी संस्थानों के मुकाबले। प्राइवेट संस्थानों में अधिक फीस होने के कारण अभ्यर्थी नहीं ले रहे हैं दाखिला। इसके अलावा अगर आप देखें तो लॉरेटो संस्थान जो है देहरा, यहाँ पर सात सीटें खाली पड़ी है। शांति निकेतन कॉलेज मंडी बावन, इसके अलावा शिरदा संस्थान सुंदरनगर अठासठ, केसी पॉलिटेक्निक ऊना यहाँ पर जो है चौहत्तर, ड्रीम्स कॉलेज सुंदरनगर यहाँ भी चौहत्तर और बाकी मिनर्वा कॉलेज कांगड़ा में तिहत्तर सीटें हैं। Gautam girl college Hamirpur, Gautam college Hamirpur यहाँ पर बहत्तर। इसके अलावा बाकी जगह भी ग्रीन हिल्स में seventy one sorry fifty one seats खाली पड़े हैं। तो ये थी आज की कुछ update. Thank you very much.